रहा है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये हाई अपना ब्रेक कर सकता है, जो निकल के आता है साढ़े चार सौ रुपये के आसपास।
तो हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ कि अपने चैनल पर। आप सभी सब्सक्राइबर का बहुत बहुत धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो आपके लिए लाया हूँ एक और दमदार penny stock जो रेडीमेड गारमेंट्स में डील करता है और करंटली ये स्टॉक सौ रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है और फ्यूचर में आपको एक अच्छी रिटर्न दे सकता है। तो इस वीडियो को अंत तक देखना और अगर वीडियो थोड़ा भी समझ आता है, पसंद आता है तो डेफिनेटली लाइक और शेयर करना ना भूलना। हम जानेंगे इस स्टॉक के फंडामेंटल और टेक्निकल। फंडामेंटल में हम जानेंगे स्टॉक की न्यूज़ क्या है, लास्ट क्वार्टर में प्रॉफिट कैसे थे, शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। दूसरी और टेक्निकल में हम देखेंगे स्टॉक का चार्ट कैसा है, किस प्राइस में एंट्री करना है और स्टॉप लॉस और टारगेट क्या निकल के आते हैं चार्ट पर। और अंत में हम जानेंगे कि यह स्टॉक मल्टीबैगर हो सकता है या नहीं। तो चलो शुरू करते हैं एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस। तो दोस्तों सबसे पहले मैं कंपनी के बारे में आपको बता देता हूँ। कंपनी एनएसई बीएसई दोनों में लिस्टेड है। कंपनी का नाम है zodiac clothing company. Basically company is a leading garment manufacturing company and having retail store across India. इस कंपनी के ऑलमोस्ट हंड्रेड से ज़्यादा स्टोर्स हैं इंडिया में, राइट। और इसकी कंपनी की सब्सिडरीज आउट ऑफ इंडिया भी वर्क करती है, लाइक साउथ अफ्रीका। और ये कंपनी उन्नीस सौ चौरासी के आसपास फाउंड की गई थी। कंपनी का अगर आप मार्केट कैप देखोगे तो मार्केट कैप के अकॉर्डिंग 224 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है इसका। करंट प्राइस जैसे मैंने आपको बताया नाइन्टी नाइन रुपीज़, सौ रुपये से नीचे ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम अगर हाई आप चेक करते हो चार्ट में, मतलब लास्ट ईयर का, वो है दो सौ चार रुपये और एटी वन का ऑल टाइम लो है। तो इट मीन्स कंपनी बेसिकली अपने लो के आसपास ट्रेड कर रही है। और बुक्स के अकॉर्डिंग अभी जो प्राइस ट्रेड कर रहा है वो काफ़ी सस्ते में भी आपको मिल रहा है। और डिविडेंड यील्ड इसका एक परसेंट के आसपास है, इसमें गलत आपको दर्शा रहा है। मैंने चेक किया था मनी रेडिफ में, वहाँ पर वन परसेंट के आसपास इसका है। मतलब ये कंपनी आपको उन्नीस सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे से रेगुलर डिविडेंड पे कर रही है, एक अच्छा खासा डिविडेंड पे कर रही है टेन परसेंट के आसपास का, ठीक है। और इसका फेस वैल्यू दस रुपये है, राइट। तो देख लेते हैं इसके प्रोज क्या है, कॉन्स क्या है। तो जैसे मैंने बताया, कंपनी अपनी बुक्स के आस बुक्स से काफ़ी नीचे सस्ते में ट्रेड कर रही है। लेकिन एक इसमें जो कॉन्स है ये है दोस्तों कि कंपनी ने पुअर ग्रोथ शो करी है लास्ट फाइव ईयर में। इसी वजह से जो चार्ट है, मतलब स्टॉक का जो प्राइस है लास्ट फाइव ईयर से ऑलमोस्ट चार सौ रुपये से एट्टी वन रुपीज़ आ गया।
इसी वजह से। ठीक है, तो चार सौ रुपये से एट्टी वन आ गया। तो हम यही जानेंगे कि यार इस स्टॉक में क्या हमें वर्थ है पैसा लगाना, तो हम वो देखेंगे आगे अब इसके प्रॉफिट एंड लॉस और शेयर होल्डिंग पैटर्न से। बने रहो वीडियो में, आगे लेके चलता हूँ इसके अब प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ। इसके प्रॉफिट एंड लॉस खोल रखे हैं तो मैं आपको सीधा टैक्स नेट प्रॉफिट दिखाता हूँ। ठीक है, नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो लास्ट क्वार्टर में ये देख सकते हो जून क्वार्टर का प्रॉफिट है, ये सितंबर क्वार्टर का प्रॉफिट है। ठीक है, अभी आपको नीचे लेके चलता हूँ तो आप देखना। तो यार देख सकते हो नेट प्रॉफिट अगर क्वार्टरली की बात करूँ, जून क्वार्टर में इसको चौदह करोड़ के आसपास का लॉस था, लेकिन जो सितंबर क्वार्टर था उसमें ऑलमोस्ट दो करोड़ के आसपास का इसको लॉस हुआ है। मतलब यार ये चौदह करोड़ का जो लॉस था, जैसा आपको पता है कि ड्यू टू लॉकडाउन सेल्स में गिरावट आई होगी, लेकिन जो स्टोर थे उनका तो किराया जा गया होगा ना, तो इसी वजह से एक्सपेंसेस इससे ज़्यादा इतने ज़्यादा बने हैं चौदह करोड़ के आसपास, मतलब लॉस। और जो लास्ट सितंबर क्वार्टर में इसको जो लॉस था ऑलमोस्ट दो करोड़ के आसपास था, एक नॉमिनल लॉस इसने दर्शाया है। तो डेफिनेटली ये लॉस एक प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकता है ईजिली, अब इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है क्योंकि कंपनी में डेट नहीं है, कंपनी के का business all over the world है, मतलब इंडिया में तो है ही, साथ में बाहर की कंट्रीज़ में भी ये काम करती है कंपनी। ठीक है, इसका मैं आपको ईयरली प्रॉफिट दिखा देता हूँ। देख सकते हैं मैंने ईयरली प्रॉफिट खोल रखे हैं इसके, तो ये मैंने ईयरली प्रॉफिट खोल रखे हैं। ये दो हज़ार ये दो हज़ार बीस का प्रॉफिट है, ये दो हज़ार उन्नीस का प्रॉफिट है, दो हज़ार अठारह का प्रॉफिट है। तो देख सकते हो कि इसको जो ओवरऑल जो लॉस है दो हज़ार अठारह में तेईस करोड़ के आसपास था और सत्ताईस करोड़ के आसपास दो हज़ार उन्नीस में था, दो हज़ार बीस में उनतीस करोड़ के आसपास का इसको लॉस था। तो ओवरऑल कंपनी लास्ट थ्री ईयर्स से थ्री फोर टू ईयर्स से एक लॉस शो कर रही है। तो एक काफ़ी बेकार बात है कंपनी के लिए कि कंपनी लास्ट पाँच सालों से एक लॉस मेकिंग कंपनी है। इसी वजह से जो स्टॉक का प्राइस है चार सौ रुपये से आपका नाइन्टी नाइन रुपये के आसपास आज ट्रेड कर रहा है। यही एक रीज़न है कि कंपनी एक ग्रोथ, पुअर ग्रोथ शो करी है लास्ट फाइव ईयर में और प्रॉफिट में भी आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं ये बोलूँगा अब दोस्तों कि लॉस हो रहा है, लेकिन लॉस इतना बड़ा नहीं है कि तीन सौ करोड़ चार सौ करोड़ का हो रहा हो। इसको लॉस अभी मात्र उनतीस करोड़ और पच्चीस करोड़ के आसपास होता है। तो ये लॉस कभी भी प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकता है। जैसे मैंने कल एक वीडियो बनाया था, आ, आपको याद होगा मॉर्फन लैब के ऊपर, तो पहले वो कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी थी, उसका प्राइस सात रुपये दो रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन जैसे ही कंपनी ने कुछ इंटरनली सुधार किए, एक्सपेंसेस थोड़े कम करना स्टार्ट किए, कंपनी आज प्रॉफिट में है और आज स्टॉक को पैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। मतलब सात रुपये वाला स्टॉक आज पैंतीस रुपये का हो गया। तो इसकी भी एक सेम स्टोरी हो सकती है, ठीक है। तो स्टोरी भी हो सकती है और कंपनी का बिजनेस भी अच्छा है, कंपनी का बिजनेस मॉडल भी अच्छा है। तो डेफिनेटली आप इसमें देख सकते हो फ्यूचर में अच्छी कंपनी बन सकती है, प्रॉफिटेबल हो सकती है। अभी करंटली कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है।
अब आगे लेके चलता हूँ आपको उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। वहाँ से हमें कुछ देखने को मिल सकता है कि ये कंपनी आगे कैसे परफॉर्म कर सकती है। अगर हमारे promoters इसको होल्ड कर रहे होंगे तो डेफिनेटली कंपनी आगे काम करेगी, अगर नहीं कर रही होगी तो स्टॉक दोबारा अपनी औकात में आ सकता है, दो रुपये पाँच रुपये भी, ठीक है। अब देख लेते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है और लास्ट में टेक्निकल शेयर करूँगा जिसमें हम देखेंगे किस प्राइस पे एंट्री करनी है, क्या स्टॉप लॉस लगाना है और टारगेट क्या लगाना है। अंत में ये भी बताऊंगा कि ये मल्टी बैगर स्टॉक होगा या नहीं होगा, तो बने रहो। ये मैंने आपका शेयर होल्डिंग पैटर्न खोला हुआ है स्टॉक का, zodiac का। तो आप देख सकते हो कि दिसंबर 2017 से लेके ये 61% के आसपास की होल्डिंग थी और सितंबर 2020 के आते आते होल्डिंग 67% हो गई। तो कहने का मतलब है कंपनी 61 से 67% की होल्डिंग हो गई, मतलब promoters ने खुद ही अपने स्टॉक बाय करे हैं नीचे के लेवल्स में, ठीक है। लास्ट थ्री इयर्स में कंपनी के promoters ने खुद के स्टॉक ही बाय करे हैं, मतलब promoters को खुद लग रहा है कि कंपनी फ्यूचर में एक अच्छा परफॉर्म कर सकती है, इसलिए खुद अपने स्टॉक बाय कर रहे हैं। ऐसा कोई तो पागल तो कोई होगा नहीं जिसको अपने खुद के स्टॉक को बाय करेगा, कुछ ना कुछ रीज़न होगा, उन्हें फ्यूचर की ग्रोथ नज़र आ रही होगी, इसलिए उन्होंने अपने स्टॉक खुद बाय करे। और ये जो उन्होंने बाय करा है, मैंने कुछ चार्ट में देखा है, इन्होंने बाय किया है दो सौ रुपये के रेंज में, ठीक है। इन्होंने बाय किया है दो सौ रुपये के रेंज में। चार्ट में मैंने खुद इसकी एनालिसिस करी है और मैंने खुद निकाला है कि इन्होंने, तो ऑलमोस्ट जो प्राइस निकल के आता है वो दो सौ रुपये से ले से लेकर दो सौ पचास रुपये के बीच में इन्होंने बाय किया है। मतलब अभी भी आपको ये नाइन्टी नाइन के आसपास मिल रहा है, अभी भी उस प्राइस से ऑलमोस्ट ये डेढ़ सौ परसेंट नीचे है, ठीक है। और एफ I I की होल्डिंग भी इसमें अच्छी खासी एट परसेंट के आसपास होल्डिंग है। और पब्लिक भाई देखो, पब्लिक जनरल पब्लिक पच्चीस परसेंट है, ठीक है। जनरल पब्लिक इसमें ना ना मात्र है, पच्चीस परसेंट के आसपास जनरल पब्लिक है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो मैं बोलता हूँ भाई शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से promoters पॉजिटिव है, एफ I I's positive है, पब्लिक इसमें बहुत कम है, पब्लिक मतलब रिटेल पर्सन, रिटेल पीपल, तो वो बहुत कम है। तो डेफिनेटली इस कंपनी का फ्यूचर में एक अच्छा काम कर सकती है स्टॉक, मल्टी बैगर भी हो सकता है, क्योंकि कंपनी के promoters ही स्टॉक को बाय कर रहे हैं लोअर लेवल्स में। करंट मार्केट प्राइस नाइन्टी नाइन चल रहा है। अब हम देखेंगे कि हमें किस प्राइस में एंट्री करनी है, क्या स्टॉप लॉस लगाना है, क्या टारगेट लगाने हैं, चार्ट के माध्यम से आपके साथ शेयर करूंगा। अगर यहाँ तक अगर आप आ चुके हो तो वीडियो में लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और अभी एक चार्ट मैंने इसमें बनाया है, वो चार्ट काफ़ी अच्छा है, आपको भी देखने को मज़ा आएगा, सीखने को भी मिलेगा। अगर फंडामेंटली मैं बात करूँ तो मैं दस में से इसको देना चाहूँगा मात्र सेवन पॉइंट्स, ठीक है, दस में से सेवन पॉइंट देना चाहूँगा। और ओवरऑल स्टोरी इसकी फंडामेंटली थोड़ी सी वीक है, प्रॉफिट नहीं कर पा रही है, लेकिन फ्यूचर में ग्रोथ डेफिनेटली शो कर सकती है। तो आप इसको ऑब्जर्व करो, लुकआउट करो, क्योंकि promoters ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करी है, प्रमोटर अपने खुद के स्टॉक बाय करे हैं। promoters पागल तो नहीं है कि वो अपने खुद के स्टॉक बाय करे, राइट। समझो बात को। अब आपको चार्ट की तरफ लेके चलता हूँ सीधा।
तो यार दोस्तों zodiac का मैंने चार्ट खोल रखा है, तो जो चार्ट आप देख रहे हो मंथली का चार्ट मैंने खोला हुआ है। तो मंथली में एक छोटा सा इसमें रिसर्च निकल के आता है। अगर आप देखोगे स्टॉक ने तीन सपोर्ट लिए हैं, एक सपोर्ट ये रहा, दो सपोर्ट ये रहा और तीसरा सपोर्ट इसने यहाँ लिया, ऑलमोस्ट सेम प्राइस के आसपास सेम प्राइस में लिया है। तो इसमें क्या आप देख पा रहे हो चार्ट में आपको दिख रहा होगा कि जब फर्स्ट टाइम इस स्टॉक ने सपोर्ट लिया था तो एक हाई बनाया था, ठीक है। और जब सेकंड टाइम सपोर्ट लिया इसने तो अपने इसने नेक्स्ट जो हाई है वो ब्रेक किया, देख सकते हो ब्रेक किया, एक एक नया हाई बनाया। और तीसरी बार उसी प्राइस के आसपास जब इसे सपोर्ट ले रहा है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये हाई अपना ब्रेक कर सकता है, जो निकल के आता है साढ़े चार सौ रुपये के आसपास, ठीक है। तो ये तो टेक्निकल हो गया, ठीक है। टेक्निकल चार्ट इसका ये कह रहा है कि लास्ट टेन ईयर में इसने तीन लो बनाए, सपोर्ट लिए लो, और तीनों बार हाई ब्रेक किए हैं। तो भाई इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि स्टॉक में एक मल्टीबैगर हो सकता है। अगर ये अपना अपने इंटरनली सुधार करता है, प्रॉफिट अच्छे देता है, तो ये स्टॉक अपना साढ़े चार सौ रुपये भी काट सकता है, ठीक है। ये तो हो गई बात टारगेट की, लेकिन भाई मेन क्वेश्चन आता है कि हमें इसमें एंट्री कब करनी है। और इसका जो आर आर एस आई है मंथली, वो भी एक, एक तीस रुपये तीस के आसपास है, वो भी एक, एक बाय जोन हमें दिखा रहा है, ठीक है, आर एस आई अगर कोई भी इंडिकेटर आप लगाते हो तो। अब क्वेश्चन आता है कि भाई हमें इसमें एंट्री कब करनी है। डेली चार्ट मैंने खोला हुआ zodiac का, तो इसमें देख सकते हो मैंने एक रजिस्टेंस, इसमें एक ये एरिया बनाया रजिस्टेंस एरिया एक सौ चार रुपये का। तो भाई एक सौ चार अभी नाइन्टी नाइन रुपये प्राइस चल रहा है, तो आप वेट करो एक सौ चार रुपये का इसका ब्रेक होने का। तो अगर आप इसको बाय करोगे स्टॉक को करंट मार्केट प्राइस में बाय मत करना, इसको बाय करोगे आप एक सौ चार रुपये के आसपास। इसको करंट मार्केट प्राइस में बाय नहीं करना, एक सौ चार रुपये के आसपास बाय करना है। तो आप एक सौ चार रुपये के आसपास दस पैसे के आसपास एक बिड डाल सकते हो उसमें, और आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो नब्बे रुपये का, और टारगेट के लिए आप वेट कर सकते हो कम से कम एक सौ बीस रुपये से एक सौ तीस रुपये के आसपास, ठीक है। एक सौ बीस रुपये से एक सौ तीस रुपये के आसपास का हमारा टारगेट रहेगा फर्स्ट। और जो सेकंड टारगेट है मेरा टी टू निकल के आता है वो दो सौ रुपये से ढाई सौ रुपये के रेंज में आता है। और जो टी थ्री निकल के आता है वो है फाइनल टारगेट साढ़े चार सौ रुपये का, जो मैंने आपको चार्ट में बतलाया अभी। मान लीजिए ये स्टॉक अगर नाइन्टी रुपीज़ का हमारा स्टॉप लॉस हिट करवा देता है तो आप वहाँ से एग्जिट कर सकते हो, और दोबारा अगर आपको मौका मिलता है एक सौ चार रुपये, एक सौ पाँच रुपये का बाय करने का, तो आप बाय करके चल सकते हो स्टॉक को, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। और एक और बात बोलूँगा कि आप खुद की रिसर्च इसमें ऐड कर लेना, ब्लाइंडली फॉलो मत करना। और एक और चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ कि मान लीजिए यार ये स्टॉक का मल्टी बैगर कैसे होगा, तो मल्टी बैगर होने का तरीका भाई देखो, स्टॉक हमेशा स्विंग्स बनाता है, जैसे मैंने आपको बताया है, मैं अभी यहाँ लेके चलता हूँ, स्विंग्स बनाता है। तो देखो इस स्टॉक में मान लीजिए आपने अगर यहाँ कभी इसको बाई किया, अगर आपने यहाँ भी बाई कर लिया, आपने पहले अगर यहाँ बाई किया था तो आप कैसे इसमें काम करोगे भाई। ये ऊपर गया ऑलमोस्ट दो सौ रुपये तक गया, तीन सौ रुपये तक गया, उसके बाद नीचे भी आया, उसके बाद साढ़े चार सौ का हाई भी लगाया। तो ये जो लास्ट स्विंग होगा ये हमारा नया स्टॉप लॉस बन जाएगा, मतलब आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना है। तो यहाँ पर भी स्टोरी सेम है, अगर एक सौ चार रुपये आप बाई करते हो तो नब्बे रुपये का हमारा स्टॉप लॉस है, जब ऊपर जाएगा एक स्विंग बनाएगा फिर ऊपर जाएगा, तो जो लास्ट स्विंग होगा वो हमारा नया स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो स्टॉप लॉस ट्रेल हो जाएगा और हम वेट करेंगे साढ़े चार सौ रुपये के लिए। साढ़े चार सौ रुपये आने में भाई देखो टाइम लग सकता है, कम से कम चार से पाँच साल भी लग सकता है। तो देख लो आप, अगर आपको उसको बाय करना है तो आप वेट करना पड़ेगा चार से पाँच साल एटलीस्ट, ठीक है। तो मेरे हिसाब से भाई इसका चार्ट पैटर्न बहुत बढ़िया है, टेक्निकल बहुत बढ़िया है, फंडामेंटल थोड़े से वीक है, शेयर होल्डिंग पैटर्न ज़बरदस्त है, शेयर होल्डिंग पैटर्न ज़बरदस्त है। Seventy five percent, seventy five percent promoters F I I इस स्टॉक को होल्ड कर रही है और जनरल पब्लिक ना के बराबर है। तो भाई कंपनी की ग्रोथ तो डेफिनेटली होनी होनी है। डेफिनेटली अब इसको लुक करो, फॉरवर्ड करो for the next three years के लिए आपका Multibagger stock हो सकता है। तो गाइस इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। कुछ अच्छा लगा तो make sure like share comment and subscribe. मुझे इस वीडियो में कम से कम सौ शेयर चाहिए तो चाहिए, तो व्हाट्सअप करो, फेसबुक करो, मेल करो, कमेंट करो, जो करना करो, लेकिन मुझे सौ शेयर चाहिए तो चाहिए। तो सौ शेयर करो, व्हाट्सएप में लगाओ, जहाँ लगाना लगाओ, डीपी लगाओ, लेकिन सौ शेयर चाहिए तो चाहिए। मैं लाऊंगा आपके नेक्स्ट वीडियो, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, safe trading, happy trading, peace out bro, bye bye, thank you so much.
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.